Stop it.
Hi super fans, I am Swapnil and ये है Deadpool & Wolverine का complete breakdown with hidden details and Easter eggs. Ryan Reynolds के Deadpool के साथ ह्यू जैकमैन के wolverine को फाइनली प्रॉपर फॉर्म में ट्वेंटिएथ सेंचुरी फॉक्स से शिफ्ट किया जा रहा है mcu में। Plus fourth wall breaking character होने की वजह से इस मूवी में past and current mcu projects के बहुत सारे रेफरेंसेस देखने मिलते हैं। एंड यस, उन सभी को चुन चुन के ढूंढ के निकाला गया है इस वीडियो में। तो I really hope कि आप सबने मूवी ऑलरेडी देख ली होगी, क्योंकि टाइटल में ही कंप्लीट ब्रेकडाउन है तो मूवी के स्पॉयलर्स डेफिनेटली होंगे। फिर भी एक और स्पॉयलर्स वार्निंग के साथ let's begin the breakdown. तो मूवी की शुरुआत होती है Marvel Studios के लोगो के साथ एंड ओपनिंग टाइटल में अब Deadpool का भी अपीयरेंस फीचर दिखता है। नोटेबली यहाँ पे सिर्फ Deadpool को ऐड किया गया है, wolverine को नहीं। ये स्पेकुलेशंस बढ़ाता है कि शायद wolverine उन कैरेक्टर्स में से एक है जिनको marvel अलविदा कह रहा है। फिर भी Deadpool का इंक्लूजन ये सजेस्ट करता है कि wade wilson mcu के फ्यूचर में दिखेगा। Deadpool Marvel लोगो की ट्यून पे गाना गाता है एंड ये लोगो रेड एंड येलो में टर्न हो जाता है, जो ऑफकोर्स रिप्रेजेंट करता है मूवी के दोनों मेन कैरेक्टर्स के कॉस्ट्यूम कलर्स को मैच करते हुए। अब Deadpool ब्रीफली मेंशन करता है कि एक थर्ड Deadpool मूवी बनना कितना मुश्किल था, क्योंकि डिज्नी ने 2019 में ट्वेंटिएथ सेंचुरी फॉक्स को परचेज कर लिया था, जिसके साथ एक्समैन के राइट्स भी Marvel Studios के पास चले गए थे। बट थैंकफुली जैसे तैसे deadpool 3 जरूर आई। अब फाइनली हमें दिखता है मूवी का फर्स्ट सीन, जहां wade wilson यानी कि Deadpool नॉर्थ डकोटा में logan यानी कि wolverine के बरियल साइट पे पहुंच चुका है। ये एग्जैक्ट वही लोकेशन है जो 2017 की logan मूवी में हमें देखने मिली थी, जब मूवी के क्लाइमैक्स में लॉरा और बाकी म्यूटेंट बच्चों को बचाने के लिए logan ने अपना सेक्रीफाइस किया था। यहीं पे उसकी कब्र है एंड ये क्रॉस जो एक्स के साइन के रूप में लॉरा ने रखा था। अब Deadpool कहता है कि इस मूवी को बनाने से पहले उन्होंने एक प्रॉमिस किया था कि वो logan की लेगेसी को रिस्पेक्ट करेंगे। एंड यस, ये प्रॉमिस खुद रायन रेनॉल्ड्स ने किया था जब ये अनाउंसमेंट हुई थी deadpool 3 मूवी में wolverine यानी कि ह्यू जैकमैन भी ये रोल प्ले करते हुए दिखेंगे। बट then shocking तरीके से फर्स्ट सीन में ही wolverine की ग्रेव को खोदा जाता है एंड इसका रीजन Deadpool बताता है कि वो इस logan की हेल्प मांगना चाहता था, लेकिन उसे पता चला है कि वो मर चुका है एंड अब वो सच में मरा है या नहीं वो कंफर्म करने के लिए ऐसा कर रहा है। जो चीज कुछ ही देर में उसे क्लियर हो जाती है जब इस कब्र से निकलता है सिर्फ उसका बचा हुआ एडमेंटियम स्केलेटन, जिसके साथ बैठ के Deadpool अपने थॉट शेयर कर रहा होता है। लेकिन तभी वहां आ जाते हैं टाइम वेरियंस अथॉरिटी के एजेंट्स जो आए हैं wade wilson को पकड़ने के लिए। एंड इससे पहले कि वो इन टीवी एजेंट से फाइट करे, वो कैमरा को देख के कहता है there are 206 bones in the human body, 207 if I am watching Gossip Girl, जो हम अज्यूम कर सकते हैं कि एक चीकी जोक है ब्लेक लाइवली यानी कि रायन रेनॉल्ड्स की रियल लाइफ वाइफ पे, क्योंकि वो उसी शो में थी। और नहीं, इससे ज्यादा मैं इस जोक को एलेबोरेट नहीं करने वाला हूँ। अब इस फाइट सीन में Deadpool logan के स्केलेटन को पूरी तरह तोड़ मरोड़ के यूज करता है। यहीं पे हमें देखते हैं सभी ओपनिंग टाइटल्स एंड Deadpool एक म्यूजिकल बैंड एन सिंक की ट्यून पे डांस करते हुए टीवी एजेंट्स को ब्रूटली मारता है। अब I know कि बहुत सारे लोगों को मूवी में बैकग्राउंड में प्ले होने वाले सॉन्ग्स काफी पसंद है, तो मैं उन्हें एक एक करके नहीं बताऊंगा। ये लिस्ट है मूवी में प्लेड सभी सॉन्ग्स की, प्लस इसकी ऑफिशियल स्पॉटिफाई प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसी फाइट के एक सीन में वो logan के तीन बोन्स को एक साथ थ्रो करता है और तीन टीवीए एजेंट्स को मारता है। ये सीन रेप्लिकेट करता है डेडपूल वन के ब्रिज फाइट वाले सीन में, जहां उसने एक ही बुलेट से तीन लोगों को मारा था। इसके अलावा फाइट शुरू होने से पहले हाथ उठा के वेट कहना भी इसी ब्रिज फाइट वाले सीन का रेफरेंस था। Then Deadpool logan के दोनों हाथों के क्लॉज को अपने हाथों में पहनता है एंड उसका सिग्नेचर मूव करते हुए क्लॉज ओपन करता है, जिसके पीछे हमें दिखता है मूवी का logo Deadpool and Wolverine. And इसी के साथ हम जाते हैं एक फ्लैशबैक सीन में जो है ईयर 2018। एंड सच में एक ट्रू सुपर हीरो बनने के लिए वेड केबल की टाइम ट्रेवलिंग डिवाइस यूज करता है एंड पहुंचता है अर्थ 616 में। अब हमें ये पता था कि सेक्रेड टाइमलाइन यानी कि अवेंजर्स जिस टाइमलाइन का पार्ट है वो अर्थ 616 है एंड उसी चीज का यहाँ कंफर्मेशन मिलता है। लेकिन इसी के साथ डेडपूल एंड wolverine के यूनिवर्स का कंफर्मेशन भी मिलता है जो है अर्थ वन ट्रिपल जीरो फाइव। यहाँ वेड पहुंचता है अवेंजर्स टावर में एंड मिलता है हैप्पी होगन से, जिस कैरेक्टर को प्ले कर रहे हैं एक्टर जॉन फेवरियो ही। बाय the way ये एज हैप्पी होगन उनका mcu में नाइन्थ अपीयरेंस है। अब ऑब्वियसली इस बड़बोले wade wilson का इंटरव्यू काफी बुरा जाता है एंड हैप्पी को उसमें पोटेंशियल नहीं दिखता एंड वेड अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारता है इंटरव्यू के दौरान, ये रिवील करते हुए कि वो स्टार्क टावर में गया था हल्क के हैंड्स पहनकर और उसने बहुत कुछ किया। बट इस 18 प्लस जोक को इग्नोर करते हुए ध्यान देते हैं इस ऑफिस में मौजूद mcu मूवीज के आइकॉनिक बहुत सारे Easter eggs पे। सबसे पहले हैप्पी के पीछे है पेपर पॉट्स की फोटो वाली फोर्ब्स मैगजीन, यानी एक्ट्रेस ग्वेनेथ पैल्ट्रो भी इनडायरेक्टली इस मूवी में कैमियो करती है जो टोनी स्टार्क की वाइफ थी। इसके अलावा पीछे वाले इसी टेबल पे दिखता है हमें फ्लोटिंग मोशन टॉय। अगर आपको याद हो तो ये सेम टॉय हमने देखा था पेपर पॉट्स के ऑफिस में उसके टेबल पे। Then यहाँ पे दिखती है कैप्टन अमेरिका की शील्ड प्रोटोटाइप जो दिखी थी आयरन मैन 2 में एंड यहीं पे पीछे है mark two Iron Man helmet, agent Coulson के कैप्टन अमेरिका वाले कार्ड। हैप्पी के टेबल पे बीचों बीच है arc reactor first Iron Man movie का, जिसके ऊपर है टोनी स्टार्क का डेडिकेशन। Then बाजू वाली शेल्फ पे हमें दिखती है Tony Stark and Peter Parker की फोटो जो हमें देखने मिली थी अवेंजर्स एंड गेम में टोनी के घर पे, लेकिन इसमें पीटर की फोटो को कवर कर दिया गया है एक आयरन मैन हेलमेट से। एंड ये जस्ट कोई आयरन मैन हेलमेट नहीं है, एक बच्चे का आयरन मैन हेलमेट है which is directly from Iron Man 2, जिसके क्लाइमैक्स सीन में ये बच्चा हमें दिखा था, जिसे स्पेकुलेट किया गया है कि ये पीटर पार्कर ही है। लेकिन इस हेलमेट से पीटर को कवर करते हुए सोनी के साथ जो marvel की डील है उसे भी कायम रखा गया है। Then हमें दिखता है अल्ट्रॉन का Iron Man mask, Iron Man की मार्क फाइव ब्रीफकेस वाला सूट एंड डेडपूल के बाहर निकलते टाइम स्टार्क एक्सपो का पोस्टर। अब wade wilson मेन मैन से बात करना चाहता है, यानी कि टोनी स्टार्क से, जो वहां पे अभी मौजूद नहीं है। अब ये 2018 है, यानी कि अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर से पहले की इवेंट, जिसका मतलब है कि अब भी टोनी स्टार्क जिंदा था। बट ऑफ कोर्स वो wade wilson से नहीं मिलना चाहता। डेडपूल से टीम वर्क के बारे में पूछने पे वो कंफर्म करता है कि एक्स फोर्स और केबल फोकस ग्रुप के साथ टेस्ट में ही फेल हो गए, यानी कि इनडायरेक्टली ये एक्सप्लेन किया गया है कि वो क्यों डेडपूल एंड wolverine में नहीं दिख रहे। ऑल्दो एक्स फोर्स के दो तीन मेंबर्स हमें जरूर देखने मिलते हैं। अब यहाँ पे हैप्पी के उसे रिजेक्ट करने के बाद वो वापस अपने मेन यूनिवर्स में आता है एंड पीटर जो एक्सफोर्स का मेंबर ही था, जिसे टाइम ट्रेवल करके उसने बचाया था, उसके साथ वो एक कार डीलरशिप में काम करता है एंड इसी सब के बीच छह साल गुजर जाते हैं, यानी कि डेडपूल अब एक कार सेल्समैन बन चुका है एंड सुपर हीरो लाइफ को अलविदा कह चुका है। यहीं पे पीटर के साथ डिस्कशन में वो उसे शुगर बेयर बुलाता है, वही निकनेम जो उसने पीटर को दिया था डेडपुल 2 में। शाम को वेड और पीटर साइकिलिंग करके वापस आते हैं, जहां बैकग्राउंड में हमें दिखता है फाइगीज पिज्जेरिया। इसी नाम का पिज्जा डेडपुल 1 में भी वो खाते हुए दिखा था। ऑफ कोर्स ये रेफरेंस है केविन फाइगी को। यही साइकिल पार्क करने के टाइम डेडपुल नोटिस करता है कि कोई उनकी फोटो खींच रहा है और ये रिवील होगा थोड़ी देर बाद कि वो कौन है। यही पीटर वेड को अपने फ्रेंड के निपल पियर्सिंग्स के बारे में बताता है जो एक्चुअल में वो खुद ही के है एंड वो भी थोड़ी देर बाद पार्टी में सबको देखते हैं। अब वापस पहुंचने पे वेड के अपार्टमेंट में उसके लिए सरप्राइज बर्थडे पार्टी होती है, जहाँ पे मौजूद है वेड के सभी क्लोज फ्रेंड्स। इनमें आती है Vanessa, Blind L, Dopinder, Negasonic, Yukio, Colossus, Shatterstar और बक। डेडपुल अब भी बक को स्पीकिंग लाइंस नहीं देता क्योंकि उसने एक लाइन डेडपुल 2 में मैसअप कर दी थी।
Buck. No more speaking lines for you.
साथ ही डेडपुल यूकियो का नाम बोलते हुए काफी खुश होता है एंड उनका हाई वेड हाई यूकियो वाला रनिंग गैग जो डेडपुल 2 में दिखा था वो यहाँ भी कंटिन्यू होता है।
Bye bye.
Bye, Yukio.
Then Blind L and Wade के बीच जो ड्रग्स को लेके केविन फाइगी का जोक है वो हमने ऑलरेडी ट्रेलर में देख लिया था। वेड की इस पार्टी में कोलोसस शेयर करता है कि वो the great British bake off देख रहा है। ये एक रियल लाइफ शो है एंड ये शो पिछली मूवी में डेडपुल ने कहा था कि उसने अपने डार्क टाइम से निकलने के टाइम देखा था। अब यहाँ लगता है कि सभी लोग काफी खुश है बट सडनली रिवील होता है कि वेड और वेनेसा ब्रेकअप कर चुके हैं एंड इसका रीजन हमें मूवी में आगे जाके पता चलेगा। अब फाइनली अपने विश मांग के वेड कैंडल ब्लो करता है एंड तभी उसके डोर पे नॉक होता है एंड आते हैं उससे मिलने TVA agents. But obviously Wade उन्हें स्ट्रिपर्स समझता है एंड उनका मजाक उड़ाता है बट then वो उसे फोर्सफुली अपने साथ पोर्टल से ले जाते हैं। वेड जब उठता है तो वो होता है टीवीए में, यानी कि टाइम वेरिएंस अथॉरिटी के ऑफिस में। ये location and concept Loki series ने हमें काफी अच्छे से क्लियर किया था। टीवीए एजेंसी कंट्रोल करती है एक सेक्रेट टाइमलाइन को एंड अब इसमें मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाने वाला क्योंकि इस मूवी में थोड़ा बहुत मेंशन किया गया है इनका कंसेप्ट एंड उतना ही इस मूवी की डिटेल के लिए काफी है। अगर आपने लोकी सीरीज नहीं देखी है तो सीजन 1 एंड 2 की प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यहाँ पे उससे मिलता है एक टीवीए एजेंट पैराडॉक्स जो एक न्यू कैरेक्टर है एंड इस मूवी से ही इंट्रोड्यूस हुआ है। टीवीए क्या करती है ये समझाने के बाद वेड को लगता है कि उसे यहाँ इसलिए लाया गया है क्योंकि उसने केबल के डिवाइस के साथ ज्यादा ही मजे कर लिए थे। यस, यहाँ वो सोच रहा है डेडपुल 2 के एंड की इवेंट के बारे में जब वो टाइम ट्रेवलिंग डिवाइस को लेके बहुत कुछ करते दिखा था, लेकिन पैराडॉक्स कहता है कि उस चीज का कुछ लेना देना नहीं है। इनफैक्ट वेड को यहाँ पे लाया गया है ऑफिशियली अर्थ 616 को ज्वाइन करवाने के लिए एंड वेड को पता होता है कि ये mcu की टाइमलाइन है, यानी कि फोर्थ वॉल ब्रेक करते हुए दोनों का conversation obviously Avengers, Marvel and cinematic universe को रेफरेंस देता है। यहाँ बैकग्राउंड में टीवीए के मॉनिटर्स में बहुत सारी mcu मूवीज के सीन्स प्ले होते हैं एंड इन सभी सीन्स में मेजरली कैप्टन अमेरिका यानी कि एक्टर क्रिस एवेंस ने जिस कैरेक्टर को mcu में प्ले किया है उस पर फोकस रखा गया है एंड ये एक तरह से फोरशैडो करता है इस एक्टर का इस मूवी में दिखना, बट कैप्टन अमेरिका के रूप में नहीं। अब पहले तीनों सीन्स में फर्स्ट स्क्रीन पे अवेंजर्स 2012 का सीन, सेकंड स्क्रीन पे अवेंजर्स एंड गेम वाला सीन एंड थर्ड स्क्रीन पे कैप्टन अमेरिका फर्स्ट एवेंजर वाला सीन है। फिर अगेन नेक्स्ट स्क्रीन पे हमें कैप्टन अमेरिका फर्स्ट एवेंजर वाला एंड वांडा दिखती है कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर वाली फाइट से। देन अगेन नेक्स्ट की तीन स्क्रीन पे अवेंजर्स एंड गेम की क्लाइमैक्स बैटल, सेंटर में अवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन का सीन एंड थर्ड स्क्रीन पे कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर का सीन। अब कैप्टन अमेरिका को स्क्रीन पे सैल्यूट करते हुए देख के डेडपूल भी उसे सैल्यूट करता है एंड यहाँ दिखाए गए सीन्स की ही तरह स्टीव रॉजर्स को डेडपूल कॉमिक्स में भी इसी तरह प्यार करते हुए दिखा है। यहीं पे हमें कुछ फुटेज दिखता है wade wilson का सबवे स्टेशन के पास, जहाँ टीवीए का एक हिडन ऑफिस है जो पैराडॉक्स ने बना रखा है, लेकिन इसकी डिटेल भी हमें मूवी के क्लाइमैक्स में पता चलेगी। यहीं पे साइड के एक मॉनिटर में थॉर द डार्क वर्ल्ड का रीपर्पज फुटेज यूज किया गया है, जिस सीन में थॉर ने लोकी को पकड़ा हुआ था जो एक्चुअल में मरा नहीं था, सिर्फ एक्टिंग कर रहा था, लेकिन इस सीन में हमें उसकी जगह दिखता है डेडपूल। एंड जब डेडपूल इस सीन को देख के काफी एक्साइटेड होता है तो पैराडॉक्स उसे फटाफट क्लोज करवा देता है ये कह के कि ये काफी फ्यूचर में होगा। एंड हम सब स्पेकुलेट ही कर सकते हैं कि शायद ये सीन हमें अवेंजर्स सीक्रेट वॉर्स में देखने मिले। लेकिन इतना सब देखने के बाद डेडपूल सोचता है कि ये फाइनली वो मोमेंट है जो उसे उसका सुपर हीरो पर्पस और पोटेंशियल देगा एंड यहीं पे वो खुद को बुलाता है marvel जीसस। बट इसके फौरन बाद वो आता है फोर्थ वॉल ब्रेक करते हुए कैमरा के सामने एंड फॉक्स को सक इट कह के I am going to Disneyland कहता है, जिसके बाद हेड बैंग करके वो कैमरा का स्क्रीन तोड़ देता है एंड वापस आके पैराडॉक्स का ऑफर एक्सेप्ट करता है। लेकिन पैराडॉक्स से कंप्लीट डिटेल सुनने से पहले ही वो उससे रिक्वेस्ट करता है अपने न्यू सूट की, जो टीवीए का टेलर काफी मजे लेते हुए उसे पहनाता है। लेकिन साथ ही में उसे मिलते हैं उसके दो न्यू कटाना जो कि बने हैं एडमेंटियम से, वही मेटल जिससे wolverine का स्केलेटन और क्लॉ कोट हुआ है। जब वो सूट पहन के वापस आता है तो पैराडॉक्स के पीछे की स्क्रीन पे हमें टाइमलाइंस मॉनिटर होते हुए दिखती है, जैसे हमने लोकी के सीजन्स में देखा है। फिर वो अपने सेक्सी सूट पे खुद ही कमेंट करता है एंड एक वर्कर की तरफ पॉइंट आउट करते हुए कहता है कि उसे एग्जैक्टली पता है कि वो कैसे फील कर रहा है। बट ये डायलॉग डिलीवरी एग्जैक्टली मैच करती है टोनी स्टार्क के अवेंजर्स मूवी के इस सीन की तरह।
That man is playing Galaga. Thought we wouldn't notice, but we did.
यहीं पे पैराडॉक्स के हाथ में टेम्पैड को देख के वो उसे बुलाता है अमेजन फायर फोन, जो कि एक्चुअल में एक रियल लाइफ डिवाइस था एंड अमेजन के फील्ड प्रोडक्ट्स में से एक था, जो कि सच में टेम्पैड की तरह ही दिखता था। लेकिन अब पैराडॉक्स से उसे पता चलता है कि उसे नई यूनिवर्स में क्यों भेजा जा रहा है, क्योंकि उसके यूनिवर्स का एंकर बीइंग जो यूनिवर्स को टूटने से रोक रहा था मर गया है एंड वो logan था। डेडपूल और wolverine सेट है अर्ली 2024 में। deadpool 3 की सभी इवेंट्स logan की डेथ की वजह से ट्रिगर होती हैं। हालांकि logan मूवी 2017 में रिलीज हुई थी, लेकिन उस मूवी की इवेंट्स होती है 2029 में, इसलिए ये थोड़ा कंफ्यूजिंग लगता है कि जो चीज हुई ही नहीं वो इस मूवी में इफेक्ट कैसे कर रहा है? तो इसका सिंपल आंसर है टीवीए। टीवीए स्पेस और टाइम के बाउंड से बाहर एग्जिस्ट करता है, इसलिए वो मॉनिटर कर सकते हैं कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, जैसे वो थॉर एंड डेडपूल वाला scene. Again this is not officially cleared in the movie, ये जस्ट मेरा अंदाजा है पास्ट mcu मूवीज की वजह से। अब एंकर बीइंग इस टर्म को और क्लियरली मैंने डिस्कस किया है अपने दूसरे वीडियो में, एंड इस मूवी में जितना पैराडॉक्स एक्सप्लेन करता है एंकर बीइंग को, उसके अलावा कोई और डिटेल नहीं बताई गई है। पैराडॉक्स वेड को logan का एक एपिक त्याग भरा सीन दिखाता है जब उसने x 23 को बचाया था और उस wolverine के लास्ट मोमेंट का फुटेज दिखता है हमें स्क्रीन पे, जो कि एग्जैक्ट वही क्लिप्स है logan मूवी के क्लाइमैक्स की। logan के फाइनल डायलॉग को पैराडॉक्स भी लिप सिंक करते हुए दिखता है एंड उस मूवी को देख के जैसे ऑडियंस इमोशनल हो गई थी, सभी टीवीए एजेंट्स भी इमोशनल हो जाते हैं। अब वेड को पता चलता है कि उसका यूनिवर्स इसी कारण से थाउजेंड ईयर्स में खत्म हो जाएगा, बट पैराडॉक्स इतने सालों तक इसको मॉनिटर करते हुए अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, इसलिए वो 72 आवर्स के अंदर इस यूनिवर्स को डिस्ट्रॉय करने वाला है। लेकिन वेड को जब पता चलता है कि अब वो अपना यूनिवर्स नहीं बचा सकता, वो गुस्से में पैराडॉक्स को हेडबट करके उसका यूनिवर्स जंपिंग डिवाइस टेम्पैड चुरा लेता है एंड निकल जाता है यूनिवर्सल ट्रैवल पे एक डिफरेंट logan को ढूंढने। अब डेडपूल जब टेम्पैड पकड़ने के लिए जंप करता है तो वो इस एजेंट के हाथों से ये मग छीन लेता है एंड यस, यही मग हमें मूवी की स्टार्टिंग में logan की बरियल साइट पे भी दिखा था, लेकिन इसके अलावा भी ये I like me mug Happy Hogan के टेबल पे भी दिखता है। अब डेडपूल कई यूनिवर्सेस में जंप करता है नए logan को ढूंढने के लिए एंड हमें दिखते हैं multiple Logan variant. First is एक कॉमिक्स एक्यूरेट शॉर्ट wolverine. ये एक मजेदार इनसाइड जोक है क्योंकि wolverine की कॉमिक बुक एक्यूरेट हाइट है 5'3 एंड ह्यूज जैकमैन की हाइट है 6'3, जिन्हें इनिशियली इस रोल के लिए राइट कैंडिडेट नहीं माना गया था। देन सेकंड wolverine हमें दिखता है एक येलो और ब्राउन सूट वाला, जो कॉमिक्स की सबसे आइकॉनिक कॉस्ट्यूम्स में से एक है। इस सीन में द इनक्रेडिबल हल्क इशू 340 के आइकॉनिक कवर का रेफरेंस है, जिसमें wolverine अपने ब्राउन कॉस्ट्यूम में हल्क से फाइट करता है। एंड यस, यहाँ कवर की ही तरह पीछे हल्क दिखने से पहले wolverine के क्लॉज में उसका रिफ्लेक्शन दिखता है। अब इस हल्क का अपीयरेंस अवेंजर्स 2012 में मार्क रफेलो के प्लेड हल्क से मैच करता है, बट ऑफ कोर्स यहाँ सिर्फ सीजीआई यूज हुआ है तो एक्टर का रेफरेंस नहीं दिया जा सकता। थर्ड wolverine है पैच। कॉमिक्स में पैच wolverine का यूज्ड एलायस था जो उसने मैट्रिपुर आइलैंड पे यूज किया था। इस डिस्गाइज में वो एक स्मार्ट व्हाइट जैकेट और आई पैच पहनता है एंड वही लुक यहाँ पे हमें दिखता है। Fourth is age of apocalypse Wolverine. X-Men comics alpha issue 1 में हमें दिखा था वेपन ओमेगा, जो जेम्स हाउलेट था अर्थ 295 का एंड ये एक डार्क ऑल्टरनेट टाइमलाइन से बिलोंग करता था। ये wolverine कंफर्म होता है उसके ट्रेडमार्क मेटल लेफ्ट आर्म के साथ। इस रियलिटी में wolverine का कोड नेम वेपन एक्स है। Fifth is Wolverine X shaped cross पे क्रूसिफाइड। ये 1989 की अनकैनी एक्समैन इशू 251 के आइकॉनिक कवर पे बेस्ड wolverine है। Seventh is old man Logan. Logan का एक ओल्डर फॉर्म जो बिलोंग करता था अर्थ 807128 से। ये 2017 की logan मूवी के कैरेक्टर को डिफाइन करने के लिए एक डायरेक्ट इंस्पिरेशन था। एंड लास्ट यानी कि एट्थ नंबर पे हमें दिखता है कैविल यानी कि हेनरी कैविल का प्लेड wolverine. सभी wolverine वेरिएंट्स में से ये सबसे बड़ा सरप्राइज था। ऑल्सो वेड यहाँ कहता है कि we will treat you much better than the beep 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 down the street, जो कि डायरेक्ट रेफरेंस है डीसीयू का, जहां से हेनरी कैविल के सुपरमैन कैरेक्टर को खत्म कर दिया गया है। हेनरी कैविल वाला wolverine वेरिएंट सुपर स्ट्रेंथ के साथ आता है, क्योंकि सीन में वो Deadpool को एक पंच मार के दीवार तोड़ते हुए पोर्टल के थ्रू पीछे फेंक देता है। ये शायद उनका स्नाइडरवर्स यानी कि डीसी मूवीज में सुपरमैन के आइकॉनिक रोल की स्ट्रेंथ का रेफरेंस था। एंड यस, ये सभी wolverine इस Deadpool को चीर फाड़ के भगा देते हैं। अब एंड में उसे मिलता है ये logan, जो एक बार में अपनी जिंदगी दारू पीते हुए निकाल रहा है। इस बार में कैमियो में दिखते हैं वेलकम टू रेक्सम सीरीज में दिखे ऑली पामर। रायन रेनॉल्ड्स की फुटबॉल टीम है रेक्सम एएफसी एंड ऑली पामर इसी टीम के प्लेयर हैं। अब ये एग्जैक्ट सीन हमें ट्रेलर में दिखाया गया था एंड उसका ब्रेकडाउन मैं ट्रेलर ब्रेकडाउन वीडियो में प्रॉपरली कर चुका हूं, तो यहाँ पे वो डिटेल्स रिपीट नहीं करूंगा। वो वीडियो आप बाद में कार्ड से या डिस्क्रिप्शन से लिंक से चेकआउट कर लेना। Deadpool उसे अपने साथ चलने को कहता है एंड वो फाइट करने की जगह पूरी बॉटल दारू पी के बेहोश हो जाता है और वेड उसे उठाने के टाइम उसकी कॉस्ट्यूम नोटिस कर लेता है। देन वो स्क्रीन को देख के कहता है कि ये कॉस्ट्यूम पहनने के लिए उसे 20 साल लग गए। अब जब वो दोनों वापस टीवी में आते हैं तो हमें मिलता है फर्स्ट लुक इस blue and yellow Wolverine costume का। wolverine के इस सूट का फर्स्ट अपीयरेंस हुआ था 1974 की इनक्रेडिबल हल्क इशू 180 में। ऑल्सो यस, Deadpool यहाँ एंट्री के टाइम कहता है on your left baby girl, जो Steve Rogers and Sam Wilson की
On your left.
वाली बैंटर का रेफरेंस था। प्लस इस सीन में बैकग्राउंड म्यूजिक भी चेंज हो जाता है अवेंजर्स एंड गेम की फाइनल बैटल में सैम की एंट्री के टाइम वाले म्यूजिक में। अब वेड कहता है कि इस logan को उसके यूनिवर्स में डाल दो, प्रॉब्लम सॉल्व। बट पैराडॉक्स उसे बताता है कि ये कुछ भी फिक्स नहीं करेगा। इनफैक्ट ये वाला wolverine सबसे बेकार है अक्रॉस ऑल टाइमलाइंस, क्योंकि इसने अपने यूनिवर्स का डिस्ट्रक्शन होने दिया। ऑल्सो पैराडॉक्स कंफर्म करता है कि टीवीए में उसके सुपीरियर के ऑर्डर की वजह से उसने वेड को 616 यूनिवर्स में लाने के लिए यहाँ लाया है। इसका रीजन उसे नहीं पता, शायद वेड स्पेशल है एंड उसका फ्यूचर में कुछ इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है। अगेन ये स्टेटमेंट काफी इंपॉर्टेंट है mcu के फ्यूचर के लिए, बट इस मूवी में इसके बारे में और ज्यादा एक्सप्लेन नहीं किया गया। क्लियरली वेड mcu में ऐड हो चुका है एंड उसका future Avengers movies specially Avengers Secret Wars में काफी इंपॉर्टेंट रोल दिख सकता है। इन्हीं बातों के बीच में वेड ये भी समझ जाता है कि पैराडॉक्स और बाकी एजेंट्स जो यहाँ है वो टीवीए के बाकी मेंबर से अलग अपना ही कुछ सिस्टम चला रहे हैं। जब वेड इस बात को टीवीए के हायर मैनेजमेंट को रिवील करने का प्लान बनाता है तो इंस्टेंटली पैराडॉक्स दोनों को प्रून कर देता है। प्रून ये टर्म लोकी सीरीज से हमें देखने मिली थी, जिसका मतलब है वेरिएंट्स को वॉइड में भेज देना, जहां से वापस लौट के आना इम्पॉसिबल है almost. Void location first time हमें लोकी सीजन वन में दिखी थी, जब लोकी प्रून होके यहाँ आया था। अब ये दोनों भी उठते हैं वॉइड में एंड Deadpool रिमार्क करता है कि ये जगह काफी मैड मैक्स जैसी लगती है, पर अपने आप को वो रोक देता है ये कह के कि ये आईपी इन्फ्रिंजमेंट होगा। यस, मैड मैक्स फ्रेंचाइजी में इसी तरह की बंजर लोकेशन काफी अच्छे तरीके से यूज की गई है। ऑल्सो यहाँ पे बहुत सारे रेफरेंसेस एंड Easter eggs हमें दिखते हैं। सबसे पहले ये सीक्रेट वॉर्स कॉमिक्स इशू, जिसके साथ में है कोल्ड ड्रिंक पिंगो की बॉटल जो दिखी थी द इनक्रेडिबल हल्क मूवी में, जिसे स्टैनली ने पिया था। देन थॉर का comic accurate silver winged helmet, Captain America की फर्स्ट शील्ड जो हाइड्रा एरा में उसने यूज की थी। ये ट्वेंटियथ सेंचुरी फॉक्स का लोगो जो इस यूनिवर्स के खत्म होने का मेटाफॉर है। देन कैनेडियन सीएन टावर जो टोरंटो में है। अवेंजर्स मूवी से हेली कैरियर भी and Guardians of the Galaxy से पीटर क्विल की मिलानो स्पेसशिप। ऑल्सो एडिशनली हमें यहाँ असगार्ड का भी एक पार्ट दिखता है एंड एक बड़े फ्लाइंग चितौरी लेविथायन का कॉप्स भी। बट यहाँ पहुंचने के बाद ही logan और Deadpool में फाइट होती है जहां दोनों एक दूसरे को मारते हैं। इसी फाइट में Deadpool बोलता है कि logan कॉस्ट्यूम पहनता है क्योंकि उसने वेट गेन कर लिया है सिंस द डिवोर्स, जो ह्यू जैकमैन के इन रियल लाइफ डिवोर्स का रेफरेंस है। बट साथ ही में ये सेटअप भी है मूवी के एंड में ह्यू जैकमैन के एब्स को रिवील करने का। फिर वो दोनों शांत हो जाते हैं जब वेड झूठ बोलता है कि वो logan के यूनिवर्स को बचा सकते हैं टीवीए के पास वापस जाके। तभी एक मिस्टीरियस पर्सन उन्हें डायरेक्ट करता है एक कॉन्वॉय की तरफ, जो है एक ग्रुप ऑफ म्यूटेंट विलन्स का, जिन्हें लीड करते दिखता है पायरो। पायरो जिसकी पावर्स है फायर कंट्रोलिंग, जो दो एक्समैन मूवीज में हमें देखने मिला था, X two, X-Men United and X-Men the last stand में। एंड एक्टर एरन स्टैनफोर्ड ही इस रोल को प्ले करते दिखते हैं। साथ ही में फर्स्ट एक्समैन में दिखा म्यूटेंट टोड, एक्टर रे पार्क वाला भी यहीं पे दिखता है, जो चलाते हुए आ रहा है comics accurate floating fantastic car, जो फैंटास्टिक फोर की टीम की कार थी। देन टोनी स्टार्क की 1932 फोर्ड फ्लैट हेड रोडस्टर भी यहीं दिखती है। इसी कार के कलर से इंस्पायर्ड आयरन मैन ने मूवी में अपने सूट का कलर रखा था। देन एक दिखता है आइसक्रीम ट्रक। कॉमिक्स में Deadpool मैक्सिकन चिमिचांगास का फैन रहा है एंड वो इसी तरह का डिलीवरी ट्रक चलाते हुए भी दिखा है। एंड इनिशियली मुझे लगा था कि ये मून नाइट सीरीज वाला आइसक्रीम ट्रक होगा, बट ये वही चिमिचांगास वाला ट्रक है। देन रेड स्कल के एरा वाले कैप्टन अमेरिका की मोटरसाइकिल्स को एक रथ की तरह चलाते हुए दिखता है सेबरटूथ। यहाँ पे अगेन दिखते हैं एक्टर टाइलर मेन, जिन्होंने फर्स्ट एक्समैन मूवी में सेबरटूथ कैरेक्टर को प्ले किया था। लास्ट कार दो केजीज को ड्रैग करती है, जिनमें से एक में है एक टीवी एजेंट। अब वेड इस आउटसाइडर को पहचानता है बिकॉज उसका फेस रिवील होता है as actor Chris Evans. And Wade की तरह हम भी सोचते हैं कि वो कैप्टन अमेरिका ही है। वेड एक्साइटेड होता है कि अब फाइट करने के टाइम वो बोलेगा अवेंजर्स असेंबल, पर इंस्टेड वो बोलता है फ्लेम ऑन और अपने आप को रिवील करता है as Johnny Storm of the Fantastic Four. इससे पहले कि क्रिस एवेंस कैप्टन अमेरिका बने mcu में, वो द ह्यूमन टॉर्च थे फ्रॉम 2005 एंड 2007 की दो फैंटास्टिक फोर मूवीज में। ऑल्सो इसकी कॉस्ट्यूम पे फैंटास्टिक फोर का लोगो भी दिखता है। वो फुल ह्यूमन टॉर्च मोड में आता है, बट पायरो उसकी फायर पावर्स ड्रेन कर देता है। देन एंटर करता है सेबरटूथ wolverine का पुराना दुश्मन एंड हमें देखने मिलता है लॉन्ग अवेटेड रीमैच। यहाँ Deadpool मेंशन करता है कि full on Sabretooth versus Wolverine fight के लिए फैंस 25 सालों से इंतजार कर रहे हैं। एंड यही Deadpool कंफर्मेशन देता है कि as seen in comics and in X-Men Origins Wolverine, Sabretooth Wolverine का कजन ब्रदर था। बट ये फाइट शुरू होते ही एंड हो जाती है क्योंकि logan उसकी गर्दन को मक्खन की तरह काट देता है, जो मेरे लिए थोड़ा डिसअपॉइंटिंग था कि ये फाइट इतनी जल्दी खत्म हो गई। फिर भी साल 2000 के इस आइकॉनिक विलन को wolverine के साथ बिग स्क्रीन पे फिर से फाइट करते देखने का मजा ही कुछ और था। Deadpool सेबरटूथ का सर उठाता है और मजाक में पायरो की गैंग को ऐसे एड्रेस करता है जैसे वो मैड मैक्स वाला वॉरियर हो और।
और उसके दोस्त ने उनकी बिलवड फ्यूरियोसा को मार दिया हो, क्योंकि दो महीने पहले ही रिलीज हुई थी मूवी मैड मैक्स फ्यूरियोसा, तो यहाँ उसका रेफरेंस यूज किया गया है। बट then एक मैग्नेटिक डिवाइस की मदद से दोनों को कैप्चर किया जाता है। इस अजीबोगरीब वेपन के हैंडल पे लिखा हुआ है कनाडा। रायन रेनॉल्ड्स कैनेडियन है, बट ये एग्जैक्ट इक्विपमेंट है द कैनेडार्म, जो कनाडा ने क्रिएट किया था नासा के स्पेस प्रोग्राम के लिए। नोटिसेबली wolverine तो अपने एडमेंटियम की वजह से मैग्नेट से चिपकता है, बट वेड उसकी बॉडी के साथ लपेटे में आ जाता है। देन एक ह्यूज डिवाइस उन्हें आके हिट करता है एंड वो नॉकआउट हो जाते हैं। ये डिवाइस है एक सेंटिनल फुट। यस, वही रोबोट्स जो म्यूटेंट्स को मारने के लिए इन्वेंट किए गए थे। ये सेंटिनल फुट दोबारा दिखेगा जब logan और वेड वहां से भागने की कोशिश करेंगे। देन गीजा के पिरामिड्स के सामने से ये कॉन्वॉय जाते हुए दिखता है एंड माउंटेन से भागते हैं वही वियर्ड लुकिंग एनिमल्स जो लोकी सीरीज में वॉइड में दिखे थे। इन दोनों को होश आने पे जॉनी स्टॉर्म मेंशन करता है कि रीड इस वॉइड को बुलाता था मेटाफिजिकल जंक यार्ड, जहां सब कुछ फाइनली खत्म होने के लिए आता है। रीड ऑब्वियसली रेफरेंस है रीड रिचर्ड्स यानी कि मिस्टर फैंटास्टिक का। एंड यहाँ मेंशन रीड फॉक्स फ्रेंचाइजी में प्लेड आयन ग्रफर्ड वाला रीड होगा। यही अलायत के मेंशन पे वेड भी फोर्थ वॉल ब्रेक करके कंफर्म करता है कि ये क्रिएचर लोकी सीजन वन एपिसोड फाइव में दिखा था। यस, वही ह्यूज मैजिकल क्रिएचर जो वॉइड की सारी चीजों को कंज्यूम करके फाइनली खत्म कर देता है। बट साथ ही में उन्हें कंफर्मेशन मिलता है एक रेजिस्टेंस ग्रुप का जो वॉइड के बॉर्डर लैंड पे एग्जिस्ट करता है। एंड logan प्लान करता है कि यहाँ से छूटते ही वो वहां जाएंगे। इन्हें लाया जाता है मूवी की विलन कैसेंड्रा नोवा के फोर्ट्रेस पे, जो एक प्रून्ड जायंट एंटमैन के स्केलेटन के अंदर है। इनफैक्ट उसका ऑफिस है उसी एंटमैन के स्कल के अंदर। जब वेड एंटमैन के स्कल को देखता है तो वो कहता है पॉल रड फाइनली एज। ये डायरेक्ट रेफरेंस है एंटमैन को प्ले कर रहे एक्टर पॉल रड के लुक का, जो पचपन साल के एज में भी इतने यंग दिखते हैं। कैसेंड्रा के दूसरे मिनियंस में है जगरनॉट भी, जिसकी कॉस्ट्यूम तो है X-Men the last stand वाली। जब जगरनॉट पहली बार कैसेंड्रा नोवा की म्यूटेंट आर्मी में दिखाई देता है तब डेडपूल रिमार्क करता है कि क्लियरली ये इस साल का वर्जन है। ये रेफरेंस है इस फैक्ट का कि केन मार्को के कैरेक्टर को पास्ट में कई डिफरेंट एक्टर्स ने प्ले किया है, जिनमें से डेडपूल टू में रायन रेनॉल्ड्स ने इस कैरेक्टर को वॉइस ओवर किया था। इसके अलावा हमें देखते हैं Psylocke from X-Men Apocalypse, Azazel from X-Men First Class, Lady Deathstrike from X two and Callisto also from X two, Bullseye from Daredevil series, the Russian from Punisher series. अब फाइनली एंट्री होती है कैसेंड्रा नोवा की, जो आती है एक्सेवियर्स की व्हील चेयर पे। ये एग्जैक्ट चेयर चार्ल्स एक्सेवियर ने X-Men Days of Future Past में यूज की थी। कॉमिक्स में दिख चुकी कैसेंड्रा नोवा चार्ल्स एक्सेवियर की साइकोटिक ट्विन सिस्टर है। कॉमिक्स में कैसेंड्रा को चार्ल्स ने उसके फीटल फॉर्म में ही मार दिया था, बट फिर भी वो बच गई थी एंड उसका वियर्ड सा अवतार देखने मिला था। मूवी में उसके फीटल फॉर्म में ही टीवीए ने उसे वॉइड में डाल दिया था एंड तब से वो ग्रो अप होके फुल पावरफुल हो चुकी है। उसकी पावर्स कॉमिक्स के ही सिमिलर टेलीकिनेसिस है जो चार्ल्स से मैच करती है, बट यहाँ उसे पावर्स यूज करने के लिए फिजिकल टच करना पड़ता है जो काफी यक्की दिखता है। बट बोला वेड जॉनी स्टॉर्म को उसके सामने फंसा देता है ये बोल के कि उसने उसके बारे में बहुत सारी बुरी चीजें बोली है। ऑल्दो जॉनी खुद को डिफेंड करता है एंड logan भी उसका साथ देता है। अब ये दिखाने के लिए कि वो कितनी सीरियस है, कैसेंड्रा अपनी पावर्स यूज करती है जॉनी को अलाइव स्किन करने के लिए और वो एक ब्लड और बोन्स की पाइल बन के कोलैप्स होता है। डेडपूल को आगे पूरी मूवी में गिल्टी फील करवाया जाता है कि उसके झूठ की वजह से जॉनी मारा गया, बट मूवी के एंड क्रेडिट सच्चाई क्या है वो रिवील करेंगे। कैसेंड्रा वेड के ब्रेन में अपने हाथ लिटरली डाल के उसकी मेमोरीज देखती है कि कैसे वेड और वेनेसा का ब्रेकअप हुआ, जिसका रीजन था उसका अवेंजर्स ज्वाइन ना कर पाने के बाद का डिप्रेशन, जिस वजह से वेड वेनेसा से डिस्टेंट हो गया एंड then वो भी मूव ऑन कर गई। wolverine उस पर अटैक करने की कोशिश करता है लेकिन वो काफी इजीली दोनों से छूट जाती है एंड इंस्टेड उन्हें खुद मारने के वो उन्हें छोड़ देती है अलायत के हाथों मरने के लिए। अलायत को देखते ही वहां भगदड़ मचती है एंड वेड और logan उस केओस का फायदा उठाते हैं एंड उसी सेंटिनल रॉकेट लेग पे चढ़ के वहां से निकलते हैं। दोनों अब क्रैश लैंड होते हैं एक पहाड़ी पे। जब logan जॉनी को पुअर किड बुलाता है तो वेड कहता है he is 50, but Chris Evans actual में 43 इयर्स के हैं, मेरे से 10 साल ही बड़ा है। <laughs> वो एक डिस्ट्रॉयड डाइनर में जाते हैं जिसकी विंडोज में ब्रांडिंग है जोज डाइनर, जो रेफरेंस है कॉमिक्स में young Avengers volume 2 issue 2 में दिखे इसी नाम के डाइनर का। यही वेड कहता है कि since Logan the X-Men the Wolverine था वेड के यूनिवर्स में, तो उसके यूनिवर्स में ऐसा क्या हुआ कि वो सबसे बुरा है, बट logan उसे यहाँ कोई जवाब नहीं देता। दोनों बाहर निकल के जाते वक्त डिस्कस करते हैं logan मूवी की इवेंट्स एंड वेड मेंशन करता है कि उसका logan कैसे x 23 को बचाते हुए मारा गया, फोरशैडोइंग x 23 का मूवी में अपीयरेंस। तभी सामने से आता है एक स्मॉल डॉग जिसकी लंबी जबान है एंड उसका नाम है मैरी पॉपिंस एके डॉग पूल। यस, ये कॉमिक्स में बिलोंग करने वाला वेड का ही एक वेरिएंट है जो अर्थ 103173 का है। इस सब के फेवरेट डॉग वेरिएंट को प्ले किया है एक pug plus Chinese crested mix जिसका नाम है पेगी। इसे by the way real world में ब्रिटेन्स अगलीएस्ट डॉग का अवार्ड भी मिला था। वेड इमीडिएटली उसे पसंद करता है बट then वो मिलते हैं उस डॉग के ओनर एक और डेडपूल वेरिएंट नाइस पूल से, जो शायद सबसे फ्रेंडली डेडपूल है एंड उसे मास्क पहनने की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि वो बिल्कुल हैंडसम दिखता है। वेड यहाँ इस नाइस पूल की गन्स नोटिस करता है जो गोल्डन प्लेटेड डेजर्ट ईगल्स हैं एंड उसे कहता है कि वो उसे चाहिए, बट नाइस पूल कहता है over my dead body and unfortunately ये गन्स ही उसकी ट्रेजिक एंड ग्रूसम डेथ का रीजन बनते हैं मूवी के क्लाइमैक्स में। नाइस पूल वेड एंड logan को वार्न करता है deadpool corps से जो उन्हें ढूंढने और मारने की कोशिश करेगा। यहीं दिखती है एक शिप जिसपे लिखा है द कॉन्क्विस्टेडर। ये 1740 में बनी एक कोलंबियन वॉरशिप थी। नाइस पूल उन्हें अपनी मिनी वैन देता है ताकि वो बॉर्डरलैंड तक ड्राइव करके जा सके। अब ऑन द वे हमें दिखती है कुछ और चीजें जैसे थैनोस की क्यू शिप जो Infinity War and Avengers Endgame में दिखी थी। इसी कार में डेडपूल स्पाइडरमैन की तरह प्यू प्यू करता है, जो शायद स्पाइडरमैन का सबसे बड़ा रेफरेंस था रिगार्डलेस ऑफ सोनी के कॉन्ट्रेक्चुअल रीजंस। वेड एक्सीडेंटली बोल देता है कि उसने logan से झूठ बोला था एंड उसे सच में नहीं पता कि क्या टीवीए उसके यूनिवर्स को फिक्स भी कर पाएंगे या नहीं। logan उससे चिढ़ जाता है और कहता है कि वो क्या किसी और यूनिवर्स को बचाएगा जो अपनी रिलेशनशिप को ही नहीं बचा पा रहा।
अब जाके फाइनली वेड रेज में आता है एंड अनाउंस करता है कि वो logan से फाइट करने वाला है। एंड then हमें देखने मिलती है इस मूवी की बेस्ट कोरियोग्राफ्ड फाइट। इसी की स्टार्टिंग में जब वो दोनों एक दूसरे के सिर को कार के डैशबोर्ड में मारते हैं तो रेडियो स्टेशन फ्लिप होने लगते हैं एंड सुनाई देता है द ग्रेटेस्ट शो सॉन्ग, जो ह्यू जैकमैन की मूवी द ग्रेटेस्ट शोमैन का है। इसी फाइट के एंड में हमें इस कार के बैक में दिखता है एक को एग्जिस्ट का लोगो। ये इमेज एक पॉलिश ग्राफिक डिजाइनर पिएतर मेल्डोजेनिक ने साल 2000 में एक इंटरनेशनल आर्ट कंपटीशन के लिए बनाई थी, जो इस सिचुएशन में काफी आयरॉनिक था because ये दोनों ही साथ में को एग्जिस्ट नहीं कर सकते। अब पूरा एक दिन और एक रात गुजरने तक इनकी फाइट चलती रहती है, जिसके एंड में दोनों बेहोश हो जाते हैं। बट इसी फाइट में logan की कॉस्ट्यूम के हाथ फट जाते हैं, जो एक पार्ट हमें यहाँ बीच में गिरा हुआ भी दिखता है। देन एक अनसीन फिगर आके उस मिनी वैन को ड्राइव करके ले जाती है। इनको जब होश आता है तो वो इसी रेजिस्टेंस ग्रुप के बेस पे होते हैं। इसकी छत बनी है माउंट वेंडागोर मॉन्यूमेंट के ब्रोकन पार्ट से, जिसे दिखाया गया था Doctor Strange in the Multiverse of Madness में। एंड यस, ये स्कारलेट विच कार्व्ड है इस वॉल पे। एंड ये जिस बेड पे बैठे हैं वो थॉर रैग्नारोक में दिखा हल्क का बेड है। अब वेड और logan मिलते हैं एक एक करके इस ग्रुप के मेंबर से, जिनमें सबसे पहले आती है elektra नेटचियोस, कॉमिक्स की एक supreme martial artist and assassin. Jennifer Garner ने पहली बार 2003 की डेयरडेविल मूवी में कैमियो किया था इस कैरेक्टर के रूप में। एंड then उसके बाद 2005 में elektra नाम की मूवी में ये कैरेक्टर फिर दिखा था। Next is Blade, Marvel comics का anti hero, vampire and human का कॉम्बिनेशन एरिक ब्रूक्स, जो फर्स्ट टाइम दिखा था बड़ी स्क्रीन पे 1998 में, जहां वेस्ली स्नाइप्स ने इसे प्ले किया था। इसके तीन पार्ट्स आए एंड अब महेरशाला अली के साथ mcu इस कैरेक्टर को फिर से लाने वाला है। जब blade डेडपूल से मिलता है तो वो कहता है आई डोंट लाइक यू, जिसके जवाब में डेडपूल कहता है यू नेवर डिड। 2004 की blade ट्रिनिटी में रायन और वेस्ली ने टीम अप किया था एंड बिहाइंड द सीन्स इन दोनों की नहीं बनती थी और बाद में भी दोनों ने एक दूसरे के बारे में बहुत बुरा भला कहा था। तो सभी को ये लगा था कि ये दोनों साथ में फिर से काम नहीं करेंगे एंड इसीलिए इस मूवी में उनका कैमियो होना एक बहुत बड़ा सरप्राइज था। थर्ड इज रेमी लेब्यू, एक एक gambit, एक म्यूटेंट जो काइनेटिक एनर्जी से किसी भी चीज को चार्ज करके एक वेपन के रूप में यूज कर सकता है, बट उसे प्लेइंग कार्ड सबसे ज्यादा पसंद है। अब इस मूवी में उन एक्टर्स को वापस लाया गया है जो पास्ट मूवीज में ऑलरेडी उन कैरेक्टर्स को प्ले कर चुके हैं, बट ये वाला gambit उनमें से नहीं है। 2014 में अनाउंस किया गया था कि एक्टर चैनिंग टेटम एक X-Men spin off film Gambit में दिखेंगे। पांच साल के डिले के बाद 2019 में ट्वेंटिएथ सेंचुरी फॉक्स को एक्वायर करने के साथ ही डिज्नी ने ये प्रोजेक्ट कैंसिल कर दिया, लेकिन फाइनली यहाँ एज अ कैमियो उन्हें ये रोल बिग स्क्रीन पे करने मिला है। मूवी में gambit जिस एक्सेंट में बोलता है वो किसी को समझ नहीं आता एंड वे रिमार्क भी करता है कि क्या उसका डायलेक्ट कोच मिनियंस है, क्योंकि वो लिटरली ऐसे साउंड करता है। वेड यहाँ gambit को हॉकाई का एक सुपर हीरो वर्जन बुलाता है। हॉकाई का एक और रेफरेंस उसने डेडपूल 2 में भी दिया था।
My superpower is just unbridled cancer.
Give me a bow and arrow, I'm basically Hawkeye.
फिर वो मिलते हैं रेजिस्टेंस के फोर्थ मेंबर लॉरा किनी यानी कि x 23 से। logan के डीएनए से बनी एक म्यूटेंट जिसकी पावर्स मैच करती है logan से, प्लस उसके फुट में भी क्लॉज है। एक्ट्रेस डेफनी कीन ने इस कैरेक्टर को पोर्ट्रे किया था 2017 की logan मूवी में जब वो 11 साल की थी। एंड यहाँ भी as a grown up 19 years की डेफनी ने ये कैरेक्टर अगेन प्ले किया है। वो logan को पहचानती है as a variant of the man जो उसका फादर था। अब इन सबको दिखाने से पहले इस लोकेशन में हमें gambit की बियर्स एंड ऑल्सो elektra और blade के हैंग्ड वेपन्स भी दिखते हैं। अब वेड के पूछने पे एक एक करके सभी बताते हैं कि उन्हें टीवीए ने प्रून करके वॉइड में डाला है। बट gambit कहता है maybe I was born here, again referencing उसका फर्स्ट अपीयरेंस जो इसी मूवी से हो रहा है। ऑल्सो इनके बहुत सारे फ्रेंड्स को कैसेंड्रा ने मार दिया है, जिनमें मेंशन होता है डेयरडेविल, फैंटास्टिक फोर की team, Punisher, Quicksilver and Magneto का। डेडपूल जब डेयरडेविल की डेथ पे दुखी होता है तो elektra कहती है it's fine. Actor Ben Affleck, Jennifer Garner के एक्स हस्बैंड ने डेयरडेविल कैरेक्टर को फर्स्ट टाइम बिग स्क्रीन पे प्ले किया था 2003 की मूवी डेयरडेविल में, एंड उनका डिवोर्स हो चुका है तो जेनिफर को उससे फर्क नहीं पड़ता। वो कैसेंड्रा को मारना चाहते हैं जिसे रोका जा सकता था मैग्नीटो के हेलमेट से, बट वो उसने ऑलरेडी मेल्ट कर दिया है, so last option is Juggernaut का हेलमेट। एंड then सभी रेडी होते हैं फाइट के लिए, बट logan विलिंग नहीं होता। रात को लॉरा logan को कैंप फायर के पास बैठे और gambit की ड्रिंक्स पीते हुए पाती है। logan उससे फाइनली एक्सप्लेन करता है कि उसके यूनिवर्स में आखिर ऐसा क्या हुआ था और वो क्यों ये iconic yellow and blue suit कभी नहीं उतारेगा। एक्चुअल में उसके यूनिवर्स के सारे एक्समैन चाहते थे कि वो उन्हें ज्वाइन करे, लेकिन उसने उन्हें रिफ्यूज कर दिया। यहाँ वो मेंशन करता है Cyclops, Storm, Jean Grey and Beast को, एंड कहता है कि स्कॉट उसे ये सूट पहनने के लिए बोलता था। ये रेफरेंस है फर्स्ट एक्समैन मूवी के इस सीन का जहां स्कॉट एक्चुअल में येलो सूट का मजाक उड़ाते दिखा था।
What would you prefer? Yellow spandex?
ऐसे ही एक रात ड्रिंकिंग के बाद logan जब मैंशन वापस आया तो उसने देखा कि ह्यूमंस ने सभी एक्समैन को मर्डर कर दिया है। अपने रेज में वो किलिंग स्प्री पे गया जिसमें इनोसेंट लोग भी मारे गए। एंड अब वो ये सूट पहनता है क्योंकि ये उसके दोस्तों की आखिरी निशानी है। लॉरा कहती है कि वो भी उसके अपने logan के जैसा ही है, लेकिन जब जरूरत होगी तभी वो राइट गाय बन के उभरेगा। एंड logan के रिएक्शन से यहाँ हिंट मिलती है कि logan का मन बदल चुका है और वो कैसेंड्रा को मारने में मदद करने के लिए रेडी है। दूसरी तरफ वॉइड के उसी डाइनर पे पायरो पैराडॉक्स को कॉन्टेक्ट करता है एंड क्लियर होता है कि दोनों मिले हुए हैं। पैराडॉक्स कुछ एक्टिवेट करने का प्लान बना रहा है जिसका नाम है टाइम रिपर, जो वेड के यूनिवर्स को उसके एक्चुअल टाइम से पहले ही प्रून कर देगा। वो पायरो को ऑर्डर करता है कि वेड, logan और बाकियों को ढूंढे इससे पहले कि वो उसके प्लान्स को बिगाड़ दे। अब ये टीम कैसेंड्रा के बेस पे अटैक करती है एंड blade पनिशर के बजूका से दरवाजा उड़ाता है। जब डेडपूल को बताया जाता है कि ये बजूका पनिशर की थी तो वो पूछता है कौन से वाला। मल्टीपल एक्टर्स ने फ्रैंक कैसल को स्क्रीन पे प्ले किया है, including Dolph Lundgren, Thomas Jane, Ray Stevenson and currently इसे प्ले कर रहे हैं जॉन बर्नथल, जो डेयरडेविल बॉर्न अगेन सीरीज से वापसी करेंगे। यहीं पे blade कहता है कि वो ही इकलौता असली blade है और हमेशा रहेगा, जिसके इमीडिएट बाद डेडपूल कैमरा की तरफ देख के घूरता है। ये इनडायरेक्ट रेफरेंस है महेरशाला अली के mcu मूवी blade का, जो 2019 में अनाउंस हुई थी, यानी कि ऑलरेडी वेस्ली के blade को रिकास्ट कर दिया गया है, जो शायद उन्हें इस मूवी में नहीं पता। इन सबके कार से उतरने के बाद डिक्की से wolverine भी निकलता है, जो फाइनली एक लास्ट फाइट के लिए रेडी होता है। x 23 अपने वही गॉगल्स लगाती है जो उसने logan मूवी में इस शॉप से उठाए थे। एंड then elektra कहती है we will get our ending जो एग्जैक्ट चीज इस मूवी के थ्रू इन कैरेक्टर्स को दी जा रही है। इस फाइट में elektra के weapons three prong dagger and Gambit के चार्ज कार्ड्स के अलावा उसकी काइनेटिकली चार्ज स्टाफ भी दिखती है। वेड और logan कैसेंड्रा के पीछे जाते हैं, जबकि दूसरे सभी बाकी इविल म्यूटेंट्स को रोकते हैं। यही blade फर्स्ट blade मूवी का ये आइकॉनिक डायलॉग फिर से एक कॉल बैक के रूप में कहता है।
Some are always trying to ice skate uphill.
जब वेड और logan कैसेंड्रा तक पहुंचते हैं तब वो एक चेयर से उठती है जो एक ब्लैंकेट से कवर्ड है, बट इसके नीचे हमें दिखता है डॉक्टर स्ट्रेंज के फ्लाइंग क्लोक का रेड एज। यस, वही फ्लाइंग क्लोक जिसका अपना दिमाग है। ऑल्सो हाँ, ये थैनोस का अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में दिखा हुआ चेयर है जिसका बैकबोर्ड यहाँ टूटा हुआ है, इसलिए वो इजीली पहचान में नहीं आता। कैसेंड्रा अपनी पावर से Deadpool को फेंकने के बाद logan के माइंड में घुसकर पता करती है उसकी मेमोरीज, जहां हमें एक मेमोरी के थ्रू logan के साथ सभी एक्समैन की ग्रेव्स दिखती हैं। नीचे की फाइट की मेजर किल्स में blade टोड को मारता है, gambit रशियन को और लॉरा जगरनट को मार के उसका हेलमेट ऊपर फेंक देती है। कैसेंड्रा के डिस्ट्रैक्शन का फायदा उठा के वेड वो हेलमेट कैसेंड्रा के सिर पे डाल के उसकी पावर्स को ब्लॉक कर देता है, लेकिन वो कहती है कि अगर उन्होंने उसे मार दिया तो उनके पास घर वापस जाने का कोई रास्ता नहीं होगा, लेकिन अगर उसका हेलमेट उतार दिया तो वो उन दोनों को पक्का मार देगी। इसी बीच पायरो आके कैसेंड्रा को शूट करता है, पर logan उसकी स्पीच के बीच में ही उसे हिट करके नॉकआउट कर देता है। logan कैसेंड्रा से अपील करता है कि चार्ल्स उसकी म्यूटेंट काइंड की एंड साथ ही इंसानियत की कितनी परवाह करता था, एंड अगर वो यहाँ होता तो कभी भी उसे मरने नहीं देता, ये कह के वो उसका हेलमेट निकाल देता है। एंड then कुछ देर के लिए उसकी बातों से अफेक्टेड कैसेंड्रा एक मैजिशियन को मार के लिया हुआ स्लिंग रिंग निकाल के उन्हें कुछ मिनट्स का टाइम देती है वेड के यूनिवर्स में वापस जाने का। अब mcu में बहुत से कैरेक्टर्स स्लिंग रिंग यूज करते हैं, मेनली सॉर्सरस वोंग और डॉक्टर स्ट्रेंज से लेकर नेड तक, बट ये गोल्डन पोर्टल्स देखते ही वेड पहले कहता है Strange and then Marvel sparkle circle, hinting कि शायद ये डॉक्टर स्ट्रेंज के वेरिएंट का ही स्लिंग रिंग होगा। अलायत के आने से पहले ही इन दोनों को पोर्टल में कूदते हुए नीचे से बाकी चारों हीरोज भी लास्ट टाइम देखते हैं, जिसके बाद कैसेंड्रा पायरो को उठाती है एंड पता करती है कि उसका और पैराडॉक्स का प्लान आखिर क्या है। कैसेंड्रा को मरवा के वो पायरो को डील दे रहा था वॉइड से बाहर निकलने की, एंड कैसेंड्रा रियलाइज करती है कि वो टीवीए के साथ वाली उसकी डील जिसके हिसाब से वो वॉइड में रूल करती रहेगी वो भी ब्रेक कर देगा। वेड और logan वेड के यूनिवर्स में गिरते हैं उसी के कार सेल्स यार्ड में, जहां पीटर के साथ कस्टमर्स उन दोनों को एज Deadpool & Wolverine पहचानते हैं। एंड वेड कहता है Fox killed him, Disney brought him back and they are going to make him do this till he is 90, जो कि बिल्कुल सच है। पैराडॉक्स अपना हिडन ऑफिस चलाता है इसी यूनिवर्स के सबवे स्टेशन में, जहां वो एक मशीन टाइम रिपर जल्दी एक्टिवेट करने को बोलता है एंड then बाहर आता है इन दोनों को कन्फ्रंट करने के लिए, लेकिन कैसेंड्रा भी अपनी स्लिंग रिंग पोर्टल से उनके पीछे आ जाती है, साथ में पायरो को भी वो वहां लाके मार देती है। वेड एंड logan को हिट करके वो पैराडॉक्स के सिर में अपना हाथ डालती है एंड उसे टाइम रिपर की लोकेशन तक ले जाती है ताकि वो हर एक यूनिवर्स को डिस्ट्रॉय कर सके, which means कि एंड में सिर्फ वॉइड ही बचा रहेगा जिसपे वो रूल करेगी। यहाँ टीवीए में दूसरी तरफ दिखती है लोकी सीरीज में दिख चुकी हंटर बी फिफ्टीन। उसे रिपोर्ट मिलती है कि अर्थ वन ट्रिपल जीरो फाइव पे पैराडॉक्स की डिस्ट्रिक्ट में अनसैंक्शन टाइम रिपर एक्टिवेट हो रहा है। And back on Earth one triple zero five Logan and Wade उठते हैं एक शू स्टोर में जिसके टॉप पे नाम लिखा है लाइफील्ड्स जस्ट फीट, जो रेफरेंस है कॉमिक्स के ग्राफिक्स आर्टिस्ट रॉब लाइफील्ड का, जो फेमस थे अपने कैरेक्टर्स के फीट्स ड्रॉ ना करने के लिए। उनके सामने की ओपन पोर्टल से सबसे पहले आते हैं dog pool and nice pool. Deadpool एक जोक क्रैक करता है वैन वाइल्डर के बारे में, जो रायन रेनॉल्ड्स की 2002 की एक कॉमेडी फिल्म थी, जिसपे नाइस पूल कहता है कि वो भी फोर्थ वॉल ब्रेक कर सकता है एंड ऑडियंस की तरफ देखकर कहता है द प्रपोजल, जो अगेन 2009 की एक और पॉपुलर रायन रेनॉल्ड्स मूवी थी। बट then उनके पीछे बाकी deadpool corps भी अपीयर होते हैं। कॉमिक्स में deadpool corps सभी यूनिवर्सेस के डेडपूल्स की एक टीम थी जिसे प्राइम डेडपूल ने ही क्रिएट किया था। अब इनमें वैसे तो 100 से भी ज्यादा वेरिएंट्स दिखते हैं, बट कॉमिक्स से पॉपुलर एंड विजुअली जो कंफर्म होते हैं वो वेरिएंट्स है नंबर 1 लेडी डेडपूल, जिसका वॉइस ओवर किया है रायन की वाइफ ब्लेक लाइवली ने। कॉमिक्स में अर्थ 3010 से वांडा विल्सन लेडी डेडपूल बनी थी एंड यहाँ वो deadpool corps की लीडर है। बट इसके अलावा दो और कैरेक्टर्स भी रेनॉल्ड्स फैमिली के ही हैं। नंबर 2 बेबी पूल, जिसे प्ले किया है रायन रेनॉल्ड्स के बेटे ऑलिन रेनॉल्ड्स ने। नंबर 3 इज किड पूल, जिसे भी प्ले किया है उनकी बेटी इनिज रेनॉल्ड्स ने। नंबर 4 है वटारी एके रोनन पूल, ये कॉमिक्स की सीरीज 5 रोनिन में फीचर हुआ था। नंबर 5 इज डेडपूल 2099, एक अजीब फ्यूचरिस्टिक डेडपूल एके वार्डा विल्सन, जो अर्थ 16356 से है। ये क्रिएट ही हुआ था marvel 2099 कॉमिक सीरीज के लिए। Number 6 is golden age Deadpool, एक और वेरिएंट जो गैस मास्क पहने दिखता है। ये है वीजी विल्सन, वो deadpool corps के ओरिजिनल मेंबर्स में से एक है और उसके वेपन्स इंस्टेड ऑफ कटानास है कटलैस। नंबर 7 जेनपूल, ये व्हाइट मास्क वाला डेडपूल वेरिएंट जो कॉमिक्स में वैसे तो एक पीस लविंग wade wilson है जो वॉयलेंस छोड़ चुका है, बट यहाँ ऐसा नहीं दिखता। नंबर 8 काउबॉय डेडपूल, एक प्रोमिनेंट डेडपूल जो gun toting cowboy hat wearing variant है। इस वेरिएंट का वॉइस ओवर किया है कैमियो में एक्टर मैथ्यू मैकॉग्ने ने। नंबर 9 हेडपूल, एक floating skull head Deadpool. Comics में ये अजीब अनडेड क्रिएशन हेडपूल अर्थ 2149 से है, marvel ज़ॉम्बीज के कॉमिक्स वर्ल्ड से। नंबर 10 समुराई डेडपूल, समुराई स्क्वाड के एक मेंबर के रूप में ये डेडपूल कॉमिक्स में भी दिख चुका है। एंड नंबर 11 इज रेकहैम डेडपूल, एक डेडपूल वेरिएंट रायन की फुटबॉल टीम रेकहैम एएफसी रिचमंड की जर्सी पहने हुए है एंड इसे क्रेडिट्स में नाम मिला है रेकहैम डेडपूल का। अब इनसे फाइट करने की जगह पहले डेडपूल इन सबसे बात करके इन्हें समझाने की कोशिश करता है एंड कहता है कि ये मल्टीवर्स थिंग अब बस हो गई because there has been a miss after miss, जो रेफरेंस है mcu के फेज 5 मूवीज का जो मोस्टली फ्लॉप या फिर बुरी रेटिंग के साथ आई है। बट ये सब फिर भी उन पर अटैक करते हैं एंड वेड नाइस पूल को एज अ ह्यूमन शील्ड के रूप में यूज करता है और उसके मरने के बाद उसकी गन्स ले लेता है एंड यही रिवील होता है कि नाइस पूल वो इकलौता वेरिएंट है जो रीजनरेट नहीं कर सकता, जो चीज एक्चुअल में क्लियर होनी चाहिए थी उसके सुंदर चेहरे से।
Because experiment के बाद जब रीजनरेटिव पावर्स मिलती है तभी उसका फेस डिसफिगर होता है, जो इस केस में नहीं हुआ। यही logan भी फाइनली पहली बार लाइव एक्शन में अपना मास्क पहनता है। ये सभी wolverine फैंस के लिए एक लेजेंडरी मोमेंट था जो डेकेड से इस पल का इंतजार कर रहे थे। एंड अब फाइनली वो और वेड टीम अप करते हैं as Deadpool and Wolverine. Attack से पहले वेड कहता है मैक्सिमम एफर्ट्स, जो उसका डेडपूल मूवीज का कैच फ्रेज रहा है।
Maximum effort.
एंड रायन की प्रोडक्शन कंपनी का नाम भी यही है। Then मडोना के सॉन्ग की ट्यून पे वो दोनों मिलके इस deadpool corps की आर्मी को मारना शुरू करते हैं। बैकग्राउंड में हमें कुछ नेम्स के रेफरेंसेस दिखते हैं, जैसे कि क्लेयरवॉयंट साइकिक, जो रेफरेंस है comic book writer and novelist Chris Claremont का। Then Walker Avenue, David F Walker का रेफरेंस है, जो एक और राइटर है। एंड बस पे है Stanley Steamers, your friendly neighbourhood cleaners की एड, जिसमें फोटो बनी है लेजेंडरी स्टैनली की। अब इन सबको मारने के बावजूद रीजनरेशन से वो फिर अटैक के लिए रेडी होते हैं, लेकिन तभी आता है पीटर, पीटर पुल बनके। और फनीली deadpool corps एक्साइटेड हो जाते हैं क्योंकि उनके हर एक यूनिवर्स में एक पीटर है जिसे डेडपूल सबसे ज्यादा पसंद करता है। यही मौका देता है इन दोनों को यहाँ से भागने का। कैसेंड्रा टाइम रिपर तक पहुंच के उसे मैनिपुलेट करने लगती है। डेडपूल और wolverine बेस में घुसते हैं और पैराडॉक्स से पता करते हैं कि टाइम रिपर को शट डाउन कैसे किया जाएगा। जब wolverine उसे धमकाता है तब वेड कहता है कि ये मास्क काफी इंटिमिडेटिंग है, बैटमैन की तरह अगर बैटमैन अपना गला हिला सकता, जो डायरेक्ट रेफरेंस है डीसी के बैटमैन एंड उसके मास्क का, जो मूवीज में गर्दन रोटेट नहीं करते दिखा ज्यादा because of the mask. Paradox कहता है कि उन्हें मैटर और एंटी मैटर के पावर फ्लो को डिसरप्ट करना पड़ेगा जो उस डिवाइस को पावर कर रहा है, पर जो भी ये करेगा वो मारा जाएगा। वेड और logan इस पे आर्ग्यू करते हैं कि कौन अपने आप को सेक्रीफाइस करेगा। इवन तो logan ये करने के लिए रेडी होता है, लास्ट मोमेंट पे वेड logan को लॉकआउट कर देता है ताकि वो इस बार खुद सेक्रीफाइस कर सके। वेड अगेन खुद को पहले marvel जीसस बुलाता है, देन कहता है कि वो स्पॉक है जो स्टार ट्रेक फ्रेंचाइजी का कैरेक्टर है, देन सुपरमैन की तरह उड़ने का एक्शन करता है। देन मूवी की स्टार्टिंग में हैप्पी का ये डायलॉग जहां उसने कहा था कि सुपर हीरो खुद के लिए नहीं दूसरों के लिए बनते हैं, वही कॉल बैक वेड फिर से ही यहाँ पे देता है। वेड सिर्फ एक साइड की केबल पकड़ पाता है एंड पैरेलली कैसेंड्रा टाइमलाइंस को ड्रेन करना शुरू करती है, जहां रियलिटी नूडल्स की तरह ब्रेक होने लगती है। वही सेम स्पेगेटिफिकेशन इफेक्ट जो लोकी सीजन टू में हमने देखा था। बट लास्ट मोमेंट पे logan ब्रेक इन करके वेड का हाथ पकड़ता है ताकि वो अपने बॉडीज को कंडक्टर्स के रूप में यूज कर सके एंड उसके क्लॉज दूसरी तरफ टच करते ही शॉर्ट सर्किट होता है, जिससे सबसे पहले logan की कॉस्ट्यूम फटती है, रिवीलिंग उसके रिप्ड एब्स। दोनों के लास्ट मोमेंट में उन्हें फ्लैशबैक दिखते हैं एंड अपनी विल पावर से वो डटे रहते हैं। एनर्जी टाइम रिपर को ओवरलोड कर देती है एंड उसके डिस्ट्रॉय होते ही कैसेंड्रा भी डिसइंटीग्रेट हो जाती है। यहीं बी फिफ्टीन पहुंचती है पैराडॉक्स को कन्फ्रंट करने, जो पनिशमेंट से बचने की कोशिश करते हुए झूठ बोलता है, बट वेड और logan आ जाते हैं कंप्लीटली अलाइव। बी फिफ्टीन पैराडॉक्स को अरेस्ट करवाती है एंड अगेन पीटर पुल के इंटरप्शन से डेडपूल को वॉइड में नहीं भेजा जाता। बी फिफ्टीन कहती है कि you led omega level mutant to this timeline. Omega mutants comics में सबसे पावरफुल म्यूटेंट्स होते हैं, यानी कि कैसेंड्रा नोवा भी सुपर पावरफुल थी। जब बी फिफ्टीन नोटिस करती है कि वेड और logan के एक्शंस ने वेड के यूनिवर्स को फिक्स कर दिया है एंड अब वो logan की डेथ के बावजूद भी एक्सटिंक्ट नहीं होगी, तब वो कहती है I want to show you something huge and Wade कहता है that's what scout master Kevin used to say, जो एक चीकी जोक है marvel प्रेसिडेंट केविन फाइगी का रेफरेंस देते हुए, बट साथ ही में डेडपूल टू के इस सीन का भी रेफरेंस है।
Scoutmaster Kevin?
वेड बी फिफ्टीन से रिक्वेस्ट करता है वॉइड में बचे बाकी हीरोज को वापस लाने और logan के यूनिवर्स को फिक्स करने का, बट वो कहती है कि वो बाकियों को लाने के बारे में देख सकते हैं, लेकिन इस logan की ट्रेजेडी ही उसे हीरो बनाती है जिसकी वजह से ये यूनिवर्स बच रहा है, तो वहां कुछ फिक्स करने की जरूरत नहीं है। बाहर आके वेड और logan खाते हैं शवारमा। ऑफकोर्स Deadpool अवेंजर्स के क्लासिक एंडिंग मूवमेंट का रेफरेंस देता है ये कह के कि अवेंजर्स ने ही शवारमा डिस्कवर किया था। logan तैयार होता है अकेले जाने के लिए, पर वेड उसे कुछ देर अपने यूनिवर्स में रहने के लिए इन्वाइट करता है। वो ब्लैक एल के घर जाते हैं एंड बाद में वेड के फ्रेंड्स के साथ डिनर करते हैं, जहां लॉरा यानी x 23 भी दिखती है। एंड यहीं पे logan के पुश करने पे वेड फिर से वेनेसा एंड अपनी रिलेशनशिप को फिक्स करने की कोशिश करते हुए दिखता है। ऑल्सो वेड का last dialogue everyone wants a happy ending copied है अवेंजर्स एंड गेम की एंडिंग में टोनी स्टार्क के फाइनल डायलॉग से।
Everybody wants a happy ending, right?
लास्ट सीन में कैमरा फोकस करता है Deadpool & Wolverine के मास्क पे, जहां ये मूवी फाइनली खत्म होती है। अब मूवी के mid credits and end credits का ब्रेकडाउन मैंने लास्ट वीक वाले वीडियो में किया था, तो वो एंड स्क्रीन से चेकआउट कर लेना। ऐसे ही फ्यूचर वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड अगर वीडियो एंड तक देख रहे हो तो लाइक भी कर देना, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। That was big. <laughs>
That's what she said. <laughs>